तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे बोला था कि मैं हर एक दिन जीएसके का कुछ ना कुछ चैप्टर करवाऊंगा, ठीक है। तो आज हम लोग सेफ्टी का चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि जैसे ही जीएसके पूरा ऑनलाइन ख़त्म हो जाता है उसके बाद मैं एमईके का ऑनलाइन शुरू कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग बने रहिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, जो दूसरा मेरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, ठीक है, Ansari Gs Academy. तो उस चैनल को भी आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर भी आपको जीके जीएस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेंगी। और Indian Navy, Indian coast guard, Indian air force और इंडियन रेलवे का जो प्रैक्टिस सेट है वहाँ पर आपको कराया जा रहा है। तो Ansari Gs Academy channel को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग अपना चैप्टर शुरू करते हैं सेफ्टी वाला, ठीक है। सेफ्टी में से तीन चार क्वेश्चन ऑनलाइन में पूछता ही पूछता है, ठीक है। और सेफ्टी में कभी गलत आपको नहीं करना है, सेफ्टी में गलत करेंगे तो सर्वेयर बिना हिचकिचाए आपको फेल कर देगा। तो नंबर वन क्वेश्चन है, the garbage management plan indicate the. देखिए जो जहाज़ पर जो कचरा होता है उसी कचरा को गार्बेज कहते हैं। तो हर एक कचरा को अलग अलग ड्रम में रखा जाता है, प्लास्टिक को अलग रखा जाता है, फूड वेस्ट को अलग रखा जाता है, ऑयल को अलग रखा जाता है। तो सबका मैनेजमेंट बनाया जाता है और उसके लिए एक रजिस्टर भी होता है जिसमें मेंटेन किया जाता है कि हमारे जहाज़ पर ये ये कचरा है। तो इसको कहाँ इंडिकेट किया जाता है, तो process for the disposing ship garbage. एक गार्बेज लॉकर भी होता है, गार्बेज रूम भी होता है जिसमें सारे कचरा को रखा जाता है, ठीक है। आपको कहीं भी दिक्कत हो बेझिझक कमेंट कीजिएगा, पूछिएगा। When the ship is alongside a wharf the safe access to the ship is by the gangway. बोल रहा है कि अगर जो जहाज है, जहाज अलोंग साइड का मतलब होता है जेटी साइड में आ जाना, जेटी के साइड पर आ गया तो हम लोग क्या लोअर करेंगे सेफ एक्सिस के लिए, यानी एक्सिस का मतलब होता है रास्ता, यानी सेफ एक्सिस के लिए हम लोग क्या करेंगे तो रास्ता बनाएंगे, क्या लोअर करेंगे तो गैंगवे, गैंगवे लोअर करेंगे, उसी से आदमी जाएगा और वापस आएगा भी, ठीक है। <coughs> नंबर तीन की बात कर ले दोस्तों, the familiarization checklist should be completed when the crew member join the vessel to prior to commencement of their duty on joining the ship. बोल रहा है कि जो फेमिलराइजेशन किया जाता है, फेमिलराइजेशन का मतलब होता है जान पहचान करवाना। जैसे आप जहाज़ पर अगर आप ट्रेनी जाओगे या ट्रेनी ओएस जाओ, ट्रेनी वाइपर जाओ, ट्रेनी फीटर जाओ, ट्रेनी ईटीओ जाओ, कोई भी अगर आप ट्रेनी जाओगे ना तो जितने भी स्टाफ होते हैं ना आपका फेमिलराइजेशन करवाते हैं, यानी आपको इंजन रूम दिखाते हैं, गार्बेज लॉकर दिखाते हैं, इंसिनरेटर, माने हर एक चीज़ आपको दिखाते हैं। तो वही क्या कहा जाता है, ड्यूटी ज्वाइन करने से पहले आपको हर एक चीज़ का अवगत कराना, यानी हर एक चीज़ को दिखाना, तो इसी को फेमिलराइजेशन बोलते हैं, ठीक है।
नंबर चार है safety helmet is use to protect the head. जो सेफ्टी हेलमेट है, सेफ्टी हेलमेट जो हम लोग पहनते हैं अपने माथा के ऊपर, वो किस लिए पहनते हैं? सेफ्टी हेलमेट अपने माथा के ऊपर हम लोग किस लिए पहनते हैं? हम लोग इसलिए पहनते हैं ताकि हमारा हेड क्या हो गया, बच सके। तो कैसे? तो ऊपर से कोई सामान गिरेगा या सामान फॉलिंग करेगा तो उससे बचाता है। <laughs> तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? फ्रॉम फॉलिंग द ऑब्जेक्ट, यानी कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से गिर रहा है तो उसको बचाने के लिए सेफ्टी हेलमेट हम लोग पहनते हैं, ठीक है। Number five, a bow single tackle is use for the. देखिए एक सिंगल टेकल होता है, टेकल का मतलब क्या होता है? सामान उठाने वाला शैकल, यानी सामान उठाने वाला पुली। उसका यूज क्या है? Keep the life boat close to the embarkation deck. Embarkation deck का मतलब होता है ऊपर चढ़ने वाला डेक, और डिसएम्बार्केशन का मतलब होता है नीचे उतरने वाला सीढ़ी यानी लेडर, ठीक है, यानी डेक। तो इसका उपयोग क्या होता है? तो एम्बार्केशन डेक और डिसएम्बार्केशन डेक को लाइफ बोट से क्लोज करने के लिए इसका यूज करते हैं। सोपेप लोकर, सोपेप लोकर का पूरा नाम आप समझ लीजिए, ship oil board pollution emergency plan. ये कितनी दफ़ा क्वेश्चन भी पूछता है कि एस सोपेप, सोपेप इसको बोला जाता है, तो इसका फुल फॉर्म क्या है? तो एस से हो गया शिप बोर्ड, ओ से हो गया ऑयल, पी से हो गया पॉल्यूशन और ई से हो गया इमरजेंसी और पी से हो गया प्लान, यानी ship board oil pollution emergency plan. जब जहाज पर ऑयल पॉल्यूशन होता है ना, तो ये सोपेप लॉकर होता है, उसमें फटाफट जाकर सामान लाते हैं, सो डस्ट लाते हैं, ब्रूम्स लाते हैं, बकेट लाते हैं, विडन पंप लाते हैं, माने ऑयल का एक भी बूंद समुंदर में नहीं गिरना चाहिए। अगर एक ड्रॉप भी गिर गया तो समझिए कि हेवी फाइन होता है, ठीक है। तो सोपेप लॉकर में वो सामान रखा है। Oil spill contaminated equipment, contaminated का मतलब होता है मिलना, माने कंटामिनेटेड का मतलब होता है बहुत सारे इक्विपमेंट, यानी सोपेप लॉकर में बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट होते हैं जो ऑयल स्पिल को बचाते हैं। Number seven, safety goggles are use to protect the eye from. सब कोई जानता है कि सेफ्टी गॉगल्स हम लोग क्यों पहनते हैं, सेफ्टी गॉगल्स हम लोग यूज क्यों करते हैं? आई प्रोटेक्ट करने के लिए। किससे? फॉरेन बॉडी एंट्री, माने कोई भी फॉरेन पार्ट हमारे आँख के अंदर ना आए, ठीक है, इसीलिए। और दोस्तों और एक बात मैं बता देना चाहता हूं कि जो लड़के अपना प्रिपरेशन कर रहे हैं, अच्छा से प्रिपरेशन कीजिए, अच्छा से अपना कॉलेज में पढ़िए। अगर आपको कोई दिक्कत हो रहा है तो व्हाट्सएप नंबर है, कमेंट कीजिए। अगर आपको नोट्स चाहिए तो नोट्स मैं वहाँ पर आपको परचेस करा दूंगा, आप परचेस कर सकते हैं। और इंट्रेंस एग्ज़ाम की बात रही तो इंट्रेंस एग्ज़ाम का भी आप प्रिपरेशन कीजिए, Merchant Navy का अच्छा अच्छा कॉलेज में ट्राई कीजिए जहाँ से आपको प्लेसमेंट मिल जाए।
एंट्रेंस एग्जाम का लेवल होता है टेंथ लेवल का आपका मैथ, साइंस, इंग्लिश और हल्का फुल्का जी के जी एस पूछता है, ठीक है। टेंथ लेवल का ही पूछता है, तो उससे अपना प्रिपरेशन कीजिए। अगर टेंथ लेवल का अगर आपसे प्रिपरेशन नहीं हो पा रहा है, अगर आपको नोट्स चाहिए तो मैंने नोट्स अभी फ़िलहाल बनाया हुआ है, वो भी मैं आपको परचेस करवा दूंगा। डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर पहले आप इसका प्रिपरेशन कीजिए, अगर नहीं होता है तभी परचेस कीजिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपना नेक्स्ट शुरू करते हैं। नंबर एट, ई ई बी डी, मैंने आपको इसका पहले ही फुल फॉर्म बता दिया है, इमरजेंसी एस्केप ब्रीथिंग डिवाइस, ठीक है। ये क्या होता है तो एक आदमी अपना पीठ पर एक सिलेंडर पहना होता है और मास्क लगाया होता है। जैसे मान लीजिए कि इंजन रूम में आग लग गया, इंजन रूम में फायर हो गया और धुआं धुआं पूरा हो गया, तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, आपका सांस फूलेगा। तो उस समय इंजन रूम में हर एक जगह जगह पर जहाँ भी बाहर निकलने का दरवाज़ा आता है, जगह जगह पर ई ई बी डी यानी इमरजेंसी एस्केप ब्रीथिंग डिवाइस लगा होता है। इसकी कैपेसिटी मात्र दस मिनट तक होती है। इसको आप अपने पीठ पर लादेंगे और लाद कर मास्क पहनेंगे, इससे अटैच रहता है, और करेंगे तो ऑक्सीजन आने लगेगा और आराम से आप बाहर निकल सकते हैं। याद रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि बताया था कि जब ई ई बी डी भी मैंने आपको बताया था और ए सी बी ए भी बताया था, यानी सेल्फ कंटेंट ब्रीथिंग अपरेटर्स और इमरजेंसी एस्केप ब्रीथिंग डिवाइस, दोनों में डिफरेंस क्या है तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है थर्टी मिनट तक ये काम करता है और ये मात्र दस मिनट तक ही काम करता है। इसको पहनकर आप इनक्लोज स्पेस में जाकर काम कर सकते हैं, लेकिन इसको पहनकर काम नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि यह सिर्फ इमरजेंसी के लिए ही यूज़ होता है, ठीक है। और इसमें भी अगर दस मिनट टाइम बचा रहता है तो इसका प्रेशर ख़त्म होता है तो अलार्म आने लगता है, तो फटाक से आप वहाँ से बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। ये कैसा होता है दोस्तों, किसी को नहीं पता होगा तो रुको भाई मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ कि ई ई बी डी कैसा होता है, ठीक है। ई ई बी डी देखो बाबू ऐसा होता है, ई ई बी डी दिखाई देगा, ई ई बी डी ये ऐसा होता है, आराम से पहनो और पहन के आराम से जाओ, तुमको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। E E B D at ship कर देते हैं तो और अच्छा से आपको समझ में आ जाएगा कि ई ई बी डी शिप पर कैसे यूज होता है। देखो ये हर एक एग्जिट जहाँ होता है ना वहाँ पर ई ई बी डी लगा होता है और इसी को पहन के आराम से हम आदमी हम लोग बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। <laughs> तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं और अपना ध्यान से आगे वाला क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं, ठीक है। E E B D use for the emergency escape, माने इमरजेंसी में बाहर निकलने के लिए, एस्केप का मतलब होता है बाहर निकलना। Number nine, an emergency alarm is sounded when the ship is has had collision. Emergency alarm तभी बनाया बजाया जाता है जैसे मान लीजिए ओवरटेकिंग अनदर शिप, ऐसे तो हमको जो नेविगेशन ऑफिसर है दूसरा शिप को ओवरटेक कर रहा है तो इमरजेंसी अलार्म थोड़ी बनाएगा, वो आराम से कर लेगा।
अल्टरनेटिव कोर्स में भी इमरजेंसी अलार्म नहीं बजता है। Navigation in the heavy traffic उसमें भी नहीं बजता है। अगर शिप कोलिजन हो गई, कोलिजन का मतलब होता है दो शिप का आपस में टकरा जाना, ठीक है, उधर से भी एक शिप आ गई और आपस में आके अगर टकरा गई तो उसको बोलते हैं कोलिजन। तो कोलिजन होता है ना तो इमरजेंसी अलार्म बजने लगता है, ठीक है। इमरजेंसी अलार्म का होता है one long blast following by the seven short blast, ठीक है। भौं सेवन सेकेंड तक होगा, उसके बाद भौं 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 सात बार बजेगा तो समझिए कि भाई इमरजेंसी अलार्म बज गया। Number ten, while working near the funnel, जब आप फनल के पास वर्किंग कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, फनल यानी चिमनी के पास जहाँ से जहाज़ का धुआं निकलता है, check with the officer on the bridge this has be inform the engine room switch off steam to be vessel. कह रहा है ना कि जब भी आप फनल के पास काम करेंगे तो इंजन रूम को स्विच को स्टॉप कर देना है और जो उसका हॉर्न है हॉर्न को भी क्या कर देना है, स्विच ऑफ कर देना है, क्योंकि अगर हॉर्न बजेगा तो आप डर के क्या कर सकते हैं, बाहर भी यानी गिर भी सकते हैं, ठीक है। Number one one, the objective of MARPOL. MARPOL का मतलब होता है मैरीन पॉल्यूशन। उसको मतलब यही होता है मार्पोल का कि जो दरिया है या जो समुंदर है उसको पॉल्यूशन होने से बचाना, ठीक है। Prevent and control the pollution from ship, जहाज से कोई भी ऐसा पॉल्यूटेड चीज़ नहीं फेंकना है कि दरिया क्या हो जाए, गंदा हो जाए। For entry the any enclose space, enclose space का मतलब होता है कि बाबू कोई भी जगह जहाँ पर ऑक्सीजन कम हो उसको बोलते हैं इनक्लोज स्पेस, यानी आपको नॉर्मल ऑक्सीजन ना मिले। जैसे मान लीजिए कि आप टंकी में एंट्री कर गए तो वह इनक्लोज स्पेस कहलाता है, ठीक है। तो बोल रहा है entry the enclose space oxygen content compartment should be 21%। अगर आप इनक्लोज स्पेस में एंट्री कर रहे हैं तो मल्टी गैस डिटेक्टर द्वारा आपको चेक कर लेना है कि उसमें ऑक्सीजन की मात्रा 21% होना चाहिए। वो मल्टी गैस डिटेक्टर होता है एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट, उसको जैसा ही अंदर डालेंगे बता देगा कि उसमें ऑक्सीजन कितना है। अगर ऑक्सीजन 21% से 20% भी है तो आपको उसमें एंट्री नहीं करना है, चाहे कैप्टन ही क्यों ना बोल दे कि चले जाओ मैं संभाल लूँगा, आपको जान अपनी प्यारी होनी चाहिए। Number one three, safety hand gloves are use to protect the hand while. बोल रहा है कि जो सेफ्टी <laughs> जो हम लोग सेफ्टी हैंड ग्लव्स यूज़ करते हैं वो हमारे हाथ की रक्षा किससे करता है, तो हैंडलिंग द वायर रोप। अगर हम देखिए बोल रहा है cleaning crew mess room, mess room को क्लीन करने में हैंड ग्लव्स थोड़ी पहनेंगे। स्टेयरिंग द शिप, शिप का स्टेयरिंग ऊपर से करेंगे तो हैंड ग्लव्स पहनने की क्या जरूरत है। Handling the food stuff, food food को उठाने के लिए हैंड ग्लव्स थोड़ी पहनेंगे। लेकिन हैंडलिंग द वायर रोप, अगर वायर रोप हम लोग यूज़ कर सकते हैं तो उसमें हैंड ग्लव्स पहनेंगे, नहीं तो अगर नहीं पहनेंगे तो वायर से हमारा हाथ भी कट सकता है, ठीक है। Number one four, fire extinguisher medium is cargo tank for the tanker is foam. जो फायर एक्सटिंग्विशर होता है वो उसका मीडियम कार्गो टैंक में कौन सा होना चाहिए, तो फोम टाइप का होना चाहिए, क्योंकि फोम टाइप में ही ज़्यादा इफेक्ट करता है। Number one five, after every use a fire hose must be, बोल रहा है कि जो हम लोग फायर यूज, फायर होज जिससे आग बुझाया जाता है, आप लोग देखते हैं जो दमकल की गाड़ी आती है, फायर की गाड़ी, उसमें बड़ा सा पाइप निकाला जाता है और तीन आदमी पीछे से पकड़ के फायर नोजल द्वारा आग बुझाता है। तो वो जो फायर होज होता है वो यूज़ करने के बाद हम लोग को क्या करना चाहिए उसको, तो be hung up to the dry, सबसे पहले उसको सुखा लेना चाहिए, and later the correctly stored, और जिस स्थान से हम उसको लाएं उस स्थान पर उसको प्रॉपरली ले जाकर भी रख देना चाहिए, ठीक है। नंबर वन सिक्स, प्राय-, प्रायर का मतलब होता है बाबू पहले, यानी before. To be the tug pulling the tug line should be kept on the bollard. बोल रहा है कि कोई भी टग का जो लाइन है उसको ले जाने से पहले आपको क्या करना चाहिए, तो उसको बोलार्ड में क्या करना चाहिए, तो पकड़ के रख देना चाहिए। बोट्स और बोलार्ड्स मैंने आपको ऑलरेडी बना बता दिया है। Number one seven, engine room bilging, engine room bilges are pumped into the sea thrown from the oily water separator. बोल रहा है कि जो इंजन रूम है, इंजन रूम में जो बिल्ज होता है, बिल्ज पंप, उसका यूज हम लोग क्या करते हैं, तो ऑयली वाटर सेपरेटर द्वारा यूज करके उसको दरिया में भेज देते हैं। यानी पहले उसको ऑयली वाटर सेपरेटर में लेके जाएंगे और उसमें से ऑयल को और वाटर को अलग-अलग कर देंगे, उसके बाद उसको दरिया में क्या करेंगे, डाल देंगे, यानी फेंक देंगे। Number one eight, abandon ship is indicating by, देखिए अबंडन शिप का मतलब होता है कि जहाज डूबने वाली है। अबंडन शिप का जो ऑर्डर होता है वो मास्टर वर्बली अपना माइक में बोलता है कि this is master calling, this is master calling, abandon ship, abandon ship, abandon ship. यानी इसका मतलब हुआ कि भाई अबंडन शिप होने वाला है, तुम लोग अपना जान बचाओ, जल्दी जल्दी जहाँ तुम लोग को जैसे बचना है वैसे बच जाओ, ठीक है, क्योंकि जहाज़ डूबने वाला है, ठीक है। तो ये कौन ऑर्डर देगा, तो सिर्फ मास्टर ही यानी कैप्टन ही ऑर्डर दे सकता है कि अबंडन शिप, वो भी वर्बली यानी मुंह से बोलकर। One nine, before lifting a life boat from the water it must be ensure that, बोल रहा है कि अगर लाइफ बोर्ड को वाटर में यानी दरिया में डालना है तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा। Fall wire are clear and hooked secured, बोल रहा है कि जो वायर है वो एकदम पूरा क्लियर होना चाहिए कि कहीं वो फंसे नहीं जहाज में, और हुक भी उसका पूरा टाइट होना चाहिए। Number two zero, emergency escape road should be kept open always. याद रखिएगा जो जहाज़ पर जो जो इमरजेंसी एस्केप होते हैं, जहां से आदमी तुरंत बाहर निकल के मेन डेक पर पहुंच जाता है यानी ओपन जगह में पहुंच जाता है, उसको कभी भी बंद करके नहीं रखा जाता है, ऑलवेज हमेशा वो खुला ही रहता है, ऑलवेज ओपन, ठीक है।
Number two one, match the term on prolong, यानी on prolong blast followed by the three blast in success of the most vessel being towed. कहने का मतलब है कि एक लॉन्ग ब्लास्ट मारेगा और उसके साथ साथ थ्री शॉर्ट ब्लास्ट मारेगा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि वेसल बीइंग टोवेड, यानी वेसल क्या कर रही है, तो वेसल को कोई और वेसल उसको खींच कर लेकर जा रही है, ठीक है। Number two two, the familiarisation of the joining crew is done by the outgoing crew members. Familiarisation कौन से किसको कराया जाता है, तो जो आदमी जहाज पर नया आता है उसको फेमिलराइजेशन कराया जाता है। कैडेट को, मास्टर को, चीफ इंजीनियर को नहीं। जो आदमी आता है बाहर से, यानी जो क्रू नया ज्वाइन करता है उसको फेमिलराइजेशन कराया जाता है। Number two three, when receiving life saving appliance और फायर फाइटिंग अप्लायंस। देखिए एल एस ए का मतलब होता है लाइफ सेविंग अप्लायंस और एफ एफ का मतलब होता है fire fighting appliance. Item on board all time must be of approved type. जो भी सामान लाइफ सेविंग अप्लायंस का आना चाहिए और जो भी सामान फायर फाइटिंग अप्लायंस का आना चाहिए वो हमेशा अप्रूव्ड होना ही चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि कोई लिया कर आपको दे दिया और आपने रख लिया। Number two four, an oil fire can be extinguished by the smothering from the foam. जो ऑयल फायर होता है, ऑयल टाइप फायर एक्सटिंग्विशर होता है, जो वाट होता है उसका मेन काम क्या होता है, स्मूथरिंग करना। यानी स्मूथरिंग का मतलब होता है उसको ऑक्सीजन से उसका लेयर को कट आउट करना। Number two five, red parachute flare are called the pyrotechnic. देखिए जो पैरासूट होता है वो पायरोटेक्निक होता है। पायरोटेक्निक में तीन आते हैं, पहला आपका आता है रेड हैंड फ्लेयर, दूसरा आपका आता है रॉकेट पैरासूट और तीसरा आता है बॉइंट स्मोक फ्लोट, ठीक है। तो ये सब क्या है, तो पायरोटेक्निक का एक भाग है। Number two six, purpose of immersion suit. Immersion suit to be protect a person from cold. देखिए इमर्सन सूट क्या होता है ना, इमर्सन सूट एक ऐसा सूट है, ये दस दस लाख रुपए का मिलता है और हर एक आदमी को मिलता है। हमारे भी केबिन में एक इमर्सन सूट रहेगा। इमर्सन सूट अगर आप एक बार पहन लीजिएगा ना तो आपका बॉडी का जो हीट है ना वो बाहर जाएगा ही नहीं, आपके बॉडी में ही रहेगा, ठीक है। तो इमर्सन सूट का मतलब होता है ये प्रोटेक्ट करता है आपको किससे, तो ठंड से। देखिए बाबू मैं आपको इमर्सन सूट का इमेज दिखाई देता हूँ और ये आपको हाइपोथर्मिया जो रोग होता है ना उससे आपको बचाता है, ठीक है। इमर्सन सूट देखिए बाबू ऐसा होता है इमर्सन सूट, ये हर एक आदमी को मिलता है, पूरा नेक तक खाली आपका दो आँख खुला रहेगा। और इमर्सन सूट पहन लेने से पूरा ये देखिए पूरा ये आपका जूता के अंदर, जूता भी बाहर नहीं रहता, सब अंदर ही रहता है। सो पहन लीजिएगा तो आपको थोड़ा भी दिक्कत होगा ही नहीं। पानी में कितना भी आप लेटर रहिए थोड़ा भी आपको ठंडा महसूस ही नहीं होगा। ये है आपका इमर्सन सूट, ठीक है। तो ये क्या करता है, तो कोल्ड से यानी आपको ठंडी से बचाने का काम करता है। Number two seven, Ability to start the emergency fire pump is required to all the crew members. बोल रहा है कि जब भी आप इमरजेंसी फायर पंप स्टार्ट करेंगे तो वो कौन स्टार्ट करेगा, तो क्रू मेंबर ही स्टार्ट करेगा, कोई ऑफिसर स्टार्ट करने वाला नहीं है। टू एट, शिप गैली यानी जहाज का किचन जहाँ पर खाना बनता है, is provide with the flowing for the cooking electric hot plate. जो जहाज़ पर खाना बनता है उसके लिए एलपीजी और एलएनजी कुछ नहीं आता, वहाँ पर जो हॉट प्लेट होता है जिसको हम लोग हीटर बोलते हैं, घर में हम लोग का हीटर पर खाना नहीं बनता है तो वही हॉट प्लेट पर हम लोग क्या करते हैं, खाना बनाते हैं, ठीक है। एलपीजी नहीं होता है, कोई भी आग वाला चीज़ जिसमें से फ्लेम निकले वो होता ही नहीं है, खाली इलेक्ट्रिक हॉट प्लेट होता है जो खाली गर्म हो जाता है, ठीक है। Number two nine, a self contained breathing apparatus, मैंने आपको बोला था एस सी बी ए, इसको पहन कर इंक्लोज स्पेस में काम करते हैं, सेल्फ कंटेंट ब्रेथिंग अपरेटर पूरा नाम लिख दिया है। Is use for entry the enclose space, इसको इनक्लोज स्पेस में पहनकर काम करते हैं। सबको इनक्लोज स्पेस पता है ना कि क्या क्या है। Three zero, ear muff, ear muff का मतलब होता है बाबू आजकल हम लोग क्या करते हैं तो अपना कान में एक ढबढबुआ पहन लेते हैं, ठीक है, इतना बड़ा ऊपर से लेकर नीचे तो। तो जहाज़ में भी ईयर मफ होता है, जब इंजन रूम में आप काम कीजिएगा तो वो पहन के काम कीजिएगा ताकि आपका पूरा नॉइज इंजन रूम में आता है तो आपको डिस्टर्बेंस ना हो। हाई इंटेंसिटी साउंड यानी वो क्या करता है तो प्रोटेक्ट करता है हाई साउंड को, ठीक है। Three one, boiler suit is use to protect the body when working on the deck. Deck में या इंजन में हम लोग कहीं भी वर्क करते हैं तो बॉयलर सूट पहन के काम करते हैं, क्यों? क्योंकि ये हमारे बॉडी को क्या करता है, पूरा प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। <coughs> सॉरी दोस्तों, आ जाते हैं थर्टी टू पर। Match the word restricted in the here ability to the manoeuvring with the most suitable word giving one prolong blast followed by the two short blast. Manoeuvring का मतलब क्या होता है, देखिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, पहले समझ लीजिए। एक जहाज़ ये है, ठीक है, और यहाँ पर एक जेटी है, ठीक है। तो जहाज़ को जेटी में लाने के लिए पायलट आता है, क्योंकि पायलट को ही पता है कि जो हमारा एरिया है कहाँ पर सेलो वाटर है, यानी कहाँ पर पानी कम है और कहाँ पर पानी ज़्यादा है। अगर जहाज़ कम पानी में आ जाएगा तो जहाज़ का जो बॉटम पार्ट होता है जैसे ही पानी में टच हो गया तो जहाज़ निकलेगा ही नहीं, बहुत मुशक्क़त करना पड़ जाएगा। तो ये क्या करता है, जहाँ ज़्यादा ज़्यादा पानी होता है वहाँ वहाँ से लेकर यहाँ पर आता है। तो ये जिस रूट से इस तरह ले ले के ले ले के ले ले के आता है ना, तो उस रूट को ही, उस प्रक्रिया को ही, उस प्रोसेस को ही मैन ओवरिंग कहा जाता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस में क्या करता है, तो इस प्रोसेस में हमेशा क्या करता है, तो वन लॉन्ग ब्लास्ट मारता है और टू शॉर्ट ब्लास्ट मारते रहता है, ठीक है। Number three three, the pump room in the tanker should be ventilated prior entry. कहने का मतलब है क्या है कि अगर आप पंप रूम में जाते हैं तो पंप रूम में जाने के पहले आपको पंप रूम का दरवाज़ा खोल लेना है और दस या पंद्रह मिनट के लिए उसको खुला छोड़ देना है ताकि वो प्रॉपर वेंटिलेट हो जाए, यानी प्रॉपर उसमें हवा चला जाए। अगर खोलते हुए आप ढुकिएगा तो उसमें हवा नहीं रहेगा और दम घुटने से आपकी मौत भी हो सकती है। तो बिफोर एंट्री, प्रायर माने मैंने आपको बता दिया है कि बिफोर होता है, तो ये एंट्री करने से पहले आपको उसको प्रॉपर वेंटिलेट यानी वेंटिलेट कर लेना, यानी हवादार बना लेना है। Three four, on joining the ship the crew member should be familiarisation themselves with the master list. कोई भी अगर आदमी जहाज़ में पहली बार जाता है, यानी पहली बार का मतलब ये नहीं हुआ कि वो इससे पहले जहाज़ किया ही नहीं है, माने उस जहाज़ पर जाता है, माने एक जहाज़ को चेंज करके दूसरा जहाज़ पर नया जाता है, तो मास्टर लिस्ट, लिस्ट जो होता है उससे उसका फेमिलराइजेशन कराया जाता है। मास्टर लिस्ट में सब मेंटेन होता है कि आपको इमरजेंसी में क्या करना है, इमरजेंसी में आपका ड्यूटी क्या रहेगा, सीता डील कहाँ है, ये एरिया कहाँ है, वो एरिया कहाँ है, वो सब चीज़ उसमें रहता है, तो उसको उससे आइडेंटिफाई करवाया जाता है। Three five, breathing apparatus is use for the entering the compartment full of smoke. Breathing apparatus मैंने आपको बोला था, जो स्मोक एरिया होती है जहाँ पर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, वहाँ पर आप पहन के ब्रीथिंग अपरेटस जाते हैं काम करने के लिए। Number three six, during the rough weather of a night before going the deck you must be inform duty officer. याद रखिए, अगर आप नाइट हो या डेट हो, अगर वेदर रफ है यानी जहाज़ में बहुत रोलिंग पिचिंग हो रहा है, पानी जहाज़ के ऊपर आ रहा है, तो उस समय अगर आपको डेक में जाना है तो डेक पर जाने से पहले आपको जो भी ड्यूटी ऑफिसर ब्रिज में, ये नहीं कि कैप्टन को फ़ोन करेंगे, चीफ इंजीनियर, चीफ ऑफिसर, कुछ नहीं, जो ड्यूटी ऑफिसर हो ऊपर उसको आप फ़ोन करेंगे कि मैं डेक पर जा रहा हूँ, मेरे को तुम प्रॉपर वॉच रखना कि मेरे साथ कोई घटना हो तो पूरा इन्फॉर्म करना। तो ड्यूटी ऑफिसर को ही पहले इन्फॉर्म करते हैं। याद रखिएगा, जहाज़ पर कोई भी घटना हो जाती है सबसे पहले ड्यूटी ऑफिसर को ही इन्फॉर्म करते हैं, क्योंकि वो ब्रिज पर रहता है और ब्रिज से चारों ओर की चीज़ों को आराम से वो देख सकता है, ठीक है। Number three seven, during the bunkering. देखो अब बाबू बंकरिंग का मतलब समझो क्या होता है। तेल जिससे जहाज चलता है वो कोई भी तेल हो, लूब ऑयल हो, डीजल ऑयल हो या लुब्रिकेटिंग ऑयल हो या फ्यूल ऑयल हो, यानी जो तेल हम जहाज़ पर लेते हैं जहाज़ को चलाने के लिए तो उसको बंकरिंग बोलते हैं। ये नहीं कि हम तेल टैंकर में तेल ले रहे हैं तो उसको बंकरिंग नहीं बोलेंगे, उसको बोलेंगे लोडिंग डिस्चार्जिंग। लेकिन जहाज़ को चलाने के लिए बंकरिंग का पहले डिफिनेशन समझ लो। Bunkering is the process for taking the oil from use only ship, ठीक है, माने शिप को चलाने के लिए जो हम लेते हैं उसको बंकरिंग बोलते हैं, ठीक है। तो बंकरिंग लेते समय जितना भी आपका स्कॉपर प्लग होता है, यानी जितना भी प्लग होता है, कहने का मतलब है जहाज में जहाँ जहाँ छेद होते हैं सब छेद को आपको प्लग करना है, यानी स्कॉपर प्लग से उसको क्या कर देना है, ढक देना है, ताकि कोई भी ऑयल का एक बूंद पानी में ना गिरे। तो plugs all the deck scupper. Scupper का मतलब होता है नाली, जहाज का नाली, जैसे घर का नाली होता है, तो देखना है घर के नाली में भी हम लोग क्या करते हैं, जाली लगा देते हैं ताकि अच्छा चीज़ बाहर ना जाए। Thirty eight, the distress signal. Distress signal का मतलब होता है इमरजेंसी सिग्नल, यानी अब हम डूबने वाले हैं या हमारे ऊपर मुसीबत आ गई है, प्लीज़ हमारी हेल्प करो। The distress signal required to be kept in life boat are rocket parachute. Life बोल रहा है कि डिस्ट्रेस सिग्नल में क्या-क्या चीज़ें रहनी चाहिए लाइफ बोर्ड में ताकि हम डिस्ट्रेस सिग्नल भेज सकें। तो सबसे पहले रॉकेट पैराशूट उसमें होना चाहिए, रेड हैंड फ्लेयर होना चाहिए और बॉइंट स्मोक होना चाहिए, यानी तीन चीज़ें लाइफ बोर्ड में होना चाहिए। रॉकेट पैराशूट को फ्लैश करते हैं तो 300 मीटर ऊंचाई पर जाता है और फ्लैश आउट करता है, सभी आदमी देख लेते हैं कि भाई ये डिस्ट्रेस सिग्नल है, ठीक है। मैंने डिस्ट्रेस सिग्नल पर वीडियो बना दिया है, जाकर आप देख लीजिए, ठीक है। Three nine, the following task require a hot work permit. Hot work permit का मतलब होता है कि जहाज़ पर कोई भी आप काम कर रहे हैं जिस काम में उसमें चिंगारी निकल रही है, यानी ये स्मोक उत्पन्न हो रहा है या उससे गर्म चीज़ हॉट उत्पन्न हो रहा है, तो उसे हॉट वर्क परमिट कहते हैं। तो कौन सा आप काम करिएगा तो हॉट वर्क परमिट लीजिएगा। तो पेंटिंग कीजिएगा तो उससे चिंगारी नहीं निकलेगी। Opening the hatch cover, hatch cover को उत्पन्न कीजिएगा तो चिंगारी नहीं निकलेगी। लाइफ बोर्ड में ड्रिल कीजिएगा तो नहीं निकलेगी, लेकिन वेल्डिंग कीजिएगा डेक पर तो चिंगारी निकलेगी, तो उस समय हम लोग हॉट वर्क परमिट लेंगे। <coughs> Number four zero, number of life buoys on the ship depend on the length of a ship. देखिए लाइफ बॉय कैसा होता है, ठीक है, लाइफ बॉय पहले आप लोग देख लीजिए कैसा होता है बाबू। लाइफ बॉय बाबू कैसा होता है जानते हैं? तो लाइफ बॉय समझिए हम लोग गांव में जो ट्यूर, ट्यूर देखे हैं आप, ट्यूर में पहन के हम लोग क्या करते थे, गांव में हम लोग ट्यूर पहनते थे और ट्यूर पहन के हम लोग क्या करते थे बाबू, तो नदी में कूदते थे और खूब मज़ा में ऐश करते थे। देखिए यही बाबू होता है लाइफ बॉय, ठीक है। ये देखिए ये लाइफ बॉय होता है और यह होता है बॉइंट लाइन, ठीक है। अगर मान लीजिए कि कोई आदमी दरिया में गिर गया तो इसको भेज फेंक देंगे और फेंकने के बाद क्या करेगा, ये दोनों हाथ लगाकर उसमें खड़ा हो जाएगा। देखिए ये लाइफ बॉय, इस life buoy with M O भी मार्का है, ठीक है। तो ये सब अलग अलग होता है। देखिए यहाँ पर दरिया में देख रहे हैं लाइफ बॉय फेंक दिया है, तो ये क्या होता है कि इसमें पहन कर आप ढुक जाइएगा ना तो आराम से जैसे ही पहन के आप इसमें ढुकिएगा तो ये आपको डूबने ही नहीं देगा, ठीक है। तो बोल रहा है कि एक जहाज़ पर कितने लाइफ बॉय होना चाहिए, तो देखिए छोटा जहाज़ रहेगा तो छोटा लाइफ बॉय रहेगा, यानी कम कम जगह पर रहेगा, और ज़्यादा लाइफ बॉय रहेगा तो लेंथ ज़्यादा रहेगा तो जगह भी ज़्यादा रहेगा, यानी वो जहाज़ के लेंथ पर यानी जहाज़ के डिस्टेंस पर डिपेंड करता है कि जहाज़ कितनी छोटी और कितनी बड़ी है। Number four one, disposal of oil food waste should be entire in the. बोल रहा है कि जितने भी आप फूड वेस्ट हैं जो हम लोग खाना खाते हैं उसको हम लोग डिस्पोज करते हैं तो उसको कहाँ रिकॉर्ड करके रखना चाहिए, तो गार्बेज रिकॉर्ड बुक में रिकॉर्ड करके रखते हैं कि हमारा इतना खाना डिस्पोज हुआ है। Number forty two, a working aloft permit दो मीटर अ, दो मीटर और सिक्स फीट, ठीक है, दो मीटर या सिक्स फीट से अगर आप ऊपर जाते हैं तो एलॉफ्ट वर्क परमिट लेना पड़ता है, ठीक है। तो एलॉफ्ट वर्क परमिट हम लोग क्यों लेते हैं, तो ऊंचाई पर काम करने के लिए, ठीक है। तो उस समय कौन सा काम करेंगे, mast house on a deck यहाँ पर नहीं करेंगे, नेविगेशन ब्रिज डेक यहाँ पर भी नहीं लेंगे, four mast decks off deck, four mast decks यानी फोर मास्ट यानी सबसे आगे वाला मास्ट होता है, ऊपर चढ़ने के लिए एलॉफ्ट वर्क परमिट आपका परमिशन लेना पड़ता है, ठीक है। Number four three, immersion suit is use to prevent the cold, और कोल्ड को बोलते हैं जो कोल्ड यानी जो ठंडी से रोग होती है उसको बोलते हैं हाइपो, हाइपोथर्मिया, ठीक है। हाइपोथर्मिया से ये क्या करता है, इंज्यूरी माने चोट होता है, डूइंग माने डूबना होता है, और हीट बर्न्स माने होता है माने जल जाना, और हाइपोथर्मिया मतलब होता है ठंडी से होने वाला रोग को हाइपोथर्मिया बोलते हैं। Four four, face mask is used on the board to protect the face from fume inhalation. बोल रहा है कि फेस मास्क जो होता है वो बोर्ड पर क्यों यूज किया जाता है, तो फ्यूम इनहेलेशन यानी सांस को लेने के लिए, ठीक है। अब आ जाते हैं दोस्तों 45 पर, आफ्टर अबंडन शिप, जब अबंडन शिप हो गई यानी जहाज डूब गई, the survivor in the life must should be no water for the first 24 hours. याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सर्वेयर सेकेंड मेट के एग्जाम में पूछेगा ही पूछेगा। मान लीजिए कि जब आपकी जहाज़ डूब गई, डूबने के बाद आप लाइफ बोर्ड में या लाइफ राफ्ट में आ गए, तो उसमें सीमित मात्रा में ही फूड होता है, यानी सीमित मात्रा में ही आपका प्रोविज़न होता है। तो जब अबंडन शिप हो जाएगा तो अबंडन शिप होने के बाद 24 घंटा तक ना आपको खाना दिया जाएगा और ना आपको पानी दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि 24 घंटा तक आप सर्वाइव कर सकते हैं, उसके बाद 24 घंटा के बाद हर एक आदमी को लिमिट के हिसाब से पानी और खाना देना शुरू करेंगे, ठीक है। तो यही वो बोल रहा है। Number four six, match the term making a way through the water was the most suitable answer. बोल रहा है कि one prolong blast every two minute. बोल रहा है कि मेकिंग अ वे थ्रोइंग वाटर, आप पानी में जा रहे हैं तो क्या करेंगे, तो वन प्रोलॉन्ग ब्लास्ट मारेंगे और टू शॉर्ट ब्लास्ट मारेंगे। वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं उस पर कवर नहीं किया। Forty seven, during the bunkering यानी तेल आप ले रहे हैं, following the sign should be display permit of restricted area no smoking. जब भी आप बंकरिंग लेंगे तो एकदम लगा के रखेंगे नो स्मोकिंग, यानी स्मोकिंग मत कीजिए। और जहाज पर अधिकतर आदमी स्मोकर ही होता है, सिगरेट पीता ही पीता है। Forty two, before you start welding you must obtain, जब भी आप डेक पर या इंजन में कहीं भी वेल्डिंग करेंगे तो आपको हॉट वर्क परमिट लेना पड़ता है, hot work permit. Enclose space permit का मतलब होता है कि इनक्लोज स्पेस में जाएंगे, और श्योर लीव परमिट का मतलब होता है कि आपका जहाज लंदन में चला गया और आपको मन किया घूमने के लिए तो श्योर लीव परमिट लेना पड़ता है। और कोल्ड वर्क परमिट का होता है कि मान लीजिए कि आप एसी रूम में जाकर काम कर रहे हैं या फ्रीज रूम में, तो आपको कोल्ड वर्क परमिट लेना पड़ता है, ठीक है।
दोस्तों लास्ट क्वेश्चन हम लोग का है four nine, an enclose space entry permit is to be completed before entering the loaded cargo hold. Cargo hold में आप जाएंगे तो वो इनक्लोज स्पेस हुआ तो उसमें भी आपको वर्क परमिट लेना पड़ेगा। पेंट रूम में नहीं, फोर पिक पर भी नहीं, प्रोविजन स्टोर में भी नहीं। यानी आप कार्गो लोडेड कार्गो रूम में जाएंगे तो वो इनक्लोज स्पेस होता है क्योंकि उसमें बहुत सारा कार्गो का गैसेस आ जाती हैं, तो आपको लेना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो एंड करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि मेरा जो दूसरा चैनल है उसका नाम है Ansari Gs Academy, तो उस चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर लें क्योंकि वहाँ पर भी आपको जीके और जीएस से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। और Indian coast guard, Indian navy, merchant navy, Indian railway से रिलेटेड आपको प्रैक्टिस से डेली डेली मिलता ही रहेगा। तो thank you so much for watching this video, thank you.